एक ऐसी वारदात जिसने राजस्थान पुलिस पर कहीं सवाल उठा दी एक ऐसी वारदात जिसको लेकर अब गहलो सरकार एक बाफिर कट घेरे में खड़ी हो गई है अलवर गैंगरेब कांड जिसने निर्भिया कांड के याद दिला दी राजस्थान की जन्यता के साथ राजस्थान सरकार को भी हिला दिया लेकिन अब तक आरुपियों की कोई खबर नहीं मिल पाई है मोगी पर FSL के टीम साथ से जुटाने में जुटी है और मोगी पर पुरिस के अलादिकारे भी पहुँचे है मतलब बच्ची यहां तक किस तरह पहुची मैंने आप से निवेदन किया यह सारी जो चीजें हैं जरूर कुछ जानकरियां आ रही है लेकिन उसको एक बार मतलब सारी कडियों को जोड़के ही किसी नतीजे पर पहुचा जा सकेगा तो उसके लिए थोड़ा सामें उसी कारण से मैं आया हूँ यहां पे महां भी गया जहां पे मतलब वो बच्ची का गर का रास्ता मिलता है और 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 भी आगे टीम आई हुई है वो अमने इस्पेशली उनको बुलाया है को हमारे से सुराग छोट नहीं जाए कोई सुराग मिल सके आह जहांसे भी सुराग मिल सके तो वह हम डूने कोशिश करें नहीं कोई घटना हुई इसके बाद अभी तक की जो इंवेस्टिकेशन रही किसी तार की कोई नाके बंदी में इसमें क्या है कि हमने अलग अलग टीम लगा रखी है जैसे कुछ लोगों को हमने ये नाकबंदी वाले दे रखा हैं कुछ को मालो पर कौन सी गाड़िया निकलिये कुछ को CCTV के लिए अब उनको एक साथ जोडने पर ही कोई नतीजा सामने आएगा नहीं जैसे अभी तक जो डॉक्टर राके से उनका कहना है कि बस जो भी वान था वो आकर रुपी उसके बाद लड़की को छोड़ा गया तो इसी यह अपरादियों में टेरर नहीं है किसी तरह का पुलिस को नहीं बहुत तो देखो आप यह जो आपका प्रशन है यह तो एक मसले के सामने आने के बाद ही इसमें पता चलेंगे एक्जेक्ली क्या हुआ है रागी हम हमारी तरब से पूरी कोशिस यह करेंगे कि ऐसे अपरादियों में पुलिस का बड़ा जबर्दस टेरर रहे हमारी और प्रात्विक्ता भी हमारी है इसी वज़े से आप यह देखिए जरूर मिलेंगे बिल्कुल मिलेंगे बिल्कुल मिलेंगे लिकिन अब तक अपरादियों का कोई सुराग हाथ नहीं मिल पाया है जिसने मासुम के साथ इतनी भयानक दरिंद्गी की घटना को अंचाथ दिया मैं जैपूर से जैपूर की जो इस्टेट फरंसिक साइंस लिबरोटरी है वहाँ हैटकौर से आया हूँ और हमारे जो डारेक्टर हैं डॉक्टर रजश शर्मा जी उनका विशेश उन्होंने टीम बनाई है इसके लिए जिसके तहत मैं आया यहां पर फुद उन्होंने कहा कि एक सीनियार आदमी जाना चाहिए कि तो उन्होंने स्पेशली इसके लिए भेजा और हम लोगोंने यहां पर आये तो तो पहले SP मैडम से भी मिले और उसके बाद यहां पर आया है जहां पर बाडी मिली है यहां पर हम लोगोंने अपने तरीके से जो फ़रंसिक जांच है वो फ़रंसिक जांच हम लोगोंने यहां पर किये हैं और अभी जांच चल रही है तो यह सब कुछ अभी under investigation है गाडी तो कि इधर से रूट है तो तीजारा से अलवर की तरफ तो गाड़ी इधर से आई होगी और साइट लगा के इन्होंने बाड़ी को यहां पर रखा होगा किराया होगा तो बाकि तो जांच में सब कुछ क्लियर होगा तो अब देखे जा रहा है है वो सब अभी सारे चीजें अब गाड़ी अगर है तो एक से जादे होंगे सम्हावना इसकी जादे है बाइक से भी डाल सकता कुछ कह नहीं सकते अभी इसके बारे में जिस तरह की चांसेज मिलें उसको देखे क्या लग रहा है कि बहुत टेजी से चलती गाड़ी से ठैका गया है या गाड़ी को रोक गया है जो निशान है उसे तो यही है कि गाड़ी को रोका गया है इसके बारे में भी जाँ चल रही है इसके बारे में भी नहीं कश सके लो राजस्थान सरकार कटखेरे में खड़ी है पीडिता के साथ ऐसी बरबरता की गए कि जिसकी कहानी सुन हर कोई काप उठा जहां पीडिता के जैपूर के SMS अस्पताल में आठी डॉक्टर्स की टीम में बड़ा ओप्रेशन किया पीडिता की हालत इस वक्त भी बेहत नाजुक है अस्पताल में राजस्थान के मंत्रियों के दौरे हो रहे हैं लेकिन अब तक आरूपी के गिरफतारी तक नहीं हो सकी पीडिता को जैपूर लाए जाने के बाद गहलो सरकार के स्वास्ते मंत्री परसादी लाल मिना, उध्योग मंत्री शकुंतला रावत, महिलाव बाद्विकास मंत्री मम्ता भुपेश, महिला आयोग के अध्यक्ष संगीत पे निवाल तक दौरे कर चुके हैं लेकिन राजस पीडिता के मातापिता जैपूर में मौजूद है और दोनों ही मजदूर है, मूख बदीर बेटी के लावए उन्हें एक बेटी और एक बेटा भी है, और ग्रामिडों की माने तो पीडिता घर से लापता थी, जिस अंतिम बार दोपैर 12 वजे खेत के गच्चे रास्ते सड किनारे जाती देखा गया था और जिसके बाद उसको किसी ने नहीं देखा, और अब पीडिता जिन्दिगी और मौत के बीच संघर्श कर रही है, लेकिन सवाल है, अलवर में इतने बड़ा रेप कांध होता है, लेकिन अब तक पुलिस के हाथ खाली ही नजरा रही है देखे, इसमें एक SIT मेरे द्वारा तो रंतप्रभाव से घटित कर दी गई है, और इसमें हमारी छे टीम हैं, जो लगातार प्रयास कर रही है, आरोपियों को चिन्हित करके उनको पकड़ने का, और बच्ची अभी जेके लॉन हॉस्पिटल जैपुर में रेफर की गई है वहाँ पर उसका इलाज चल रहा है, बच्ची क्रिटिकल कंडिशन में है, लेकिन डॉक्टर्स का ये कहना है कि उनको उम्मीद है कि जल्दी ठीक हो जाए, सबसे जाधा इंपॉर्टन हमारे बच्ची की हेल्थ है, और उना वे बच्ची की चल रहा है, और हम हर समभब कोश मैं प्रिथम द्रिष्टिया से क्या पता चल रहा है, क्या था, प्रिथम द्रिष्टिया इसमें डेफिनेटली दुष्कर्म का मामला है, और हमने उसमें मुकंदमा दर्ज करके तुरंत कारवाई शुरू कर दिये,